बिजनौर की काशिराम कॉलनी का रहने वाला अधेड उम्र के रफीक नाम के आरोपी ने पडोस की ही दस वर्षे यूफ्ती के साथ जबरन बलातकार कर उसकी मोबाईल से जबरन वीडियो क्लिपिंग बना डाली और इसी वज़े से रफीक कई मेनों से उसकी असमत को रौन्दता रहा मजबूरन पीडिता ने घर वालों को जब आप बिती बताई तब तब जाकर पूरे केस का खुलासा हुआ मौके पर पहुची पुलीस ने रफीक के पास से मोबाईल में परी ब्लू फिल्म को भी अपने कबजे में ले लिया पुलीस ने आरोपी को उसके घर से गिरफतार कर बलातकार का मामला दर्च कर लिया है पीडिता अपने उपर हुए जुल्म सित्थम पर कोट से आरोपी के खिलाफ फासी की सजा की मांग कर रही है अब आस्पे कास कालो ने कंतर काशी राम कर्वों से सूचना पराप्त लिया एक पचास वर्षी है नफी और इसके बारे में लिए ना जानकारी मिली कि अपने के सामने रहने वाले परिवार में एक लंकी के साथ खाफी समय से दूस्काम कर रहा था यह भी जाकतारी मिली कि उसने इसकी फिल्फ मनानी कि उसका पसारा करने की देकर के उसको लिगातार कर संतरा था कि सब्सक्राइब के उसका लिए गया है वाली पर सब्सक्राइब ने कर दिया है